हेलो दोस्तों, दोस्ताना कंप्यूटर क्लासेस में आप सबों का स्वागत है और आज मैं बताने जा रहा हूँ अपने अतीत के बारे में, जिसको जानकर आपको खुशी भी महसूस हो सकती है या फिर दुख भी। और ये बताना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारे जो पुराने स्टूडेंट हैं उनको लगता है कि हम लोग अलग जो हुए हैं वो किसी कारणवश हुए हैं। तो ऐसा कोई भी फंडा है नहीं, ठीक है। हाँ, होता है कि कभी-कभी हो जाता है कुछ ऐसा जो नहीं होना चाहिए, और ऐसा मेरा, मेरे अंदर कभी भी है नहीं भावना है कि बहुत ज़्यादा पैसा हो गया तो फिर ऐसा वैसा, कुछ भी नहीं। हाँ, एक चीज़ है कि यदि आप डील कर चुके हैं इतना में तो भैया इतना ही लेना चाहिए, एक्स्ट्रा आपको नहीं लेना चाहिए। ओके, इसी टाइप का हम लोग इस इंस्टीट्यूट को रन किए थे। मैं भी 2015 में, 2015 की बात है जब हम इंटर लिख चुके थे और इंटर में क्या हुआ था कि मेरा रिज़ल्ट सेकंड आया था। मेरे साथ और काफ़ी सारे दोस्त थे जिनका कहना था कि भैया सेकंड किए हैं, that means हम लोग और एक बार इंटर को देंगे, ठीक है। इसी, इससे फिर पहले और थोड़ा सा पहले जाते हैं। आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि हम कौन से इंस्टीट्यूट से पढ़े हुए हैं। तो मैं बताता हूँ कि हम भी एक स्टूडेंट रह चुके हैं जीनियस कंप्यूटर एकेडमी का, ठीक है, जो कि बुंडू में अवेलेबल है। आप चाहें तो वहाँ भी जा सकते हैं, वो भी आपके लिए बेस्ट है। हर एक टीचर अपनी जगह पर बेस्ट होता है, है ना। वहाँ पर कौन-कौन पढ़ाते थे तो मैं बता देना चाहता हूँ कि जो संतोष सर है डिजिटल कंप्यूटर क्लासेस का, वो भी वहीं के स्टूडेंट रहे हुए हैं। और जो साई क्लासेस है भगीरथ सर, वो भी वहीं के स्टूडेंट हैं। इसके बाद आप देखने जाइएगा तो आईडीएस, ठीक है, जो कि रॉकी हॉल रोड में है, वो भी वहीं के स्टूडेंट हैं, ठीक है, और हम भी वहीं के स्टूडेंट रहे हुए हैं। बट क्या हुआ कि 2011 या 12 में, नहीं 13 में, ओके, 2013 में मैं वहाँ से जीनियस कंप्यूटर एकेडमी से ADCA कंप्लीट किया। इसके बाद 2015 में, 2015 में मैं चल गया रांची। रांची में कुछ पाइनियर ऐसा कुछ करके इंस्टीट्यूट था जहाँ पर हार्डवेयर का नॉलेज लेने के लिए मैं गया। जाने के बाद क्या हुआ कि कुछ दिन सही चला, कुछ काम सही से पढ़ाई हुआ। होने के बाद वहाँ के टीचर का कहना था कि आप स्टूडेंट लाइएगा तभी हम आपको पढ़ाएंगे, अदरवाइज़ हम आपको नहीं पढ़ाएंगे। तो आप समझिए मेरे भाई कि आप यहाँ से जाइएगा गाड़ी भाड़ा करके और आपको वहाँ पर कोई कुछ चीज़ नहीं पढ़ाएगा और आपको धमकाएगा तो मज़ा नहीं आएगा। सेम है ऐसा ही फीलिंग आपको इस इंस्टीट्यूट में भी होता होगा। मेरे को पता है, हमको भी ख़राब लगता है, बट क्या करें। एक चीज़ समझिए, हम कभी भी आपको ये फोर्स नहीं किए हैं कि बाबू बच्चा होगा तो लाना, या फिर ये फोर्स नहीं किए हैं कि पेमेंट देना ही ज़रूरी है। नहीं, ऐसा मेरा कभी भी इस इंस्टीट्यूट का मोटिव नहीं रहा है। आपको मैं ये चाहता हूँ कि आप स्लोली पढ़िए, लेकिन पढ़िए बेस्ट तरीके से। आप काम पर्पज़ से सीख रहे हैं तो भैया इसको काम पर्पज़ से ही लीजिए। आप लोग क्या करते हैं कि नहीं, हो गया सर आगे कराइए, हो गया सर आगे कराइए, तो ऐसा मज़ा नहीं आता है। हाँ, आप इंटेलिजेंट हैं, हमको समझ में आता है। आपको अगबकी है सिलेबस स्पीडली ख़त्म करने का, हमको पता है भैया। इसके लिए मैं वीडियो क्लासेस ला चुका हूँ इस इंस्टीट्यूट में, ठीक है। वीडियो क्लासेस जो कि आपको फिर पसंद नहीं आता है। वीडियो क्लासेस का पर्पस ये बिल्कुल नहीं है कि आप लोग स्पीड पढ़िए, नहीं समझ में आए, ऐसा कभी भी नहीं है। मैं हर एक वीडियो क्लासेस में ये बोलता हूँ कि भैया आप देखिए, दो मिनट का क्लिप देखिए, उसके बाद पूछिए कहाँ आपको समझ में नहीं आया। और ऐसा मैं क्यों करता हूँ तो मैं बता देना चाहता हूँ कि भैया ये बनाने का पर्पस यही है ना कि आप लोग एक घंटा का टाइम है, तीस सिस्टम है मेरे पास, यदि मैं प्रत्येक बच्चा को टाइम देता हूँ एक घंटा में तीस स्टूडेंट को, तो केवल एक बच्चा को दो मिनट का टाइम दे सकता हूँ, और दो मिनट में मैं क्या ही पढ़ाऊँगा और क्या ही समझाऊँगा। या आप अपने तरफ से भी समझ के देखिए मेरे भाई, ठीक है। बाकी देखिए, ये मेरा बिजनेस नहीं, ये मेरा फैशन है, ठीक है। हमको शौक़ है पढ़ाने का, इसलिए मैं पढ़ाता हूँ। और जो मेरे को नॉलेज मिला है वो नॉलेज लॉजिक सी बात है, जीनियस कंप्यूटर एकेडमी, ठीक है, बेस्ट टीचर है वहाँ भी, ठीक है। वहाँ के जो भगीरथ सर है वो भी बेस्ट है। भगीरथ सर जो साई क्लासेस में पढ़ाते हैं, बेस्ट पढ़ाते हैं। आप जाके ज्वाइन करिए। इसके बाद आपको लगता है कि डिजिटल, जो कि दोस्ताना का ही एक हिस्सा था पहले, दोस्ताना साथ में चलाए थे डिजिटल के साथ, तो आपको लगता है संतोष सर भी बेस्ट है, तो वहाँ भी आप जा सकते हैं। इसमें आपको कुछ भी बोलने की ज़रूरत है नहीं कि यहाँ बेस्ट पढ़ाई होता है, आप बेस्ट नहीं पढ़ाते हैं। भैया आपको जहाँ सही लगता है, हर एक टीचर चाहता है कि अपने तरफ से बेस्ट देने का कोशिश। हाँ, हर एक टीचर बेस्ट होता है अपने जगह पर, लेकिन एक चीज़ मैं बताऊंगा क्योंकि आपका टाइम इन्वेस्ट होता है, मनी इन्वेस्ट होता है, पैसा उतना ज़्यादा मायने नहीं रखता है मेरे भाई। आप एक चीज़ समझिए कि आप टाइम दे रहे हैं, पैसा दे रहे हैं, फिर कल के दिन आपको फिर दोबारा करने का ज़रूरत पड़ेगा तो फिर सही नहीं है ना।
आप देखिए दोस्ताना हम लोग ओपनिंग किए हैं 2016 में, ठीक है, पंद्रह पंद्रह या सोलह मार्च 2016 में, ठीक है, ये ओपनिंग की है। इससे पहले मैं दोस्ताना दोस्ताना नाम कैसे पड़ा भैया? ये दोस्ताना नाम जो पड़ा है ना, वो दोस्ताना नाम पड़ा है ड्रीम्स के बदौलत। ड्रीम्स जो कि एक बोला जाए तो बुंडू का English spoken classes number one number one पर ही आता था, जहाँ के दो सर रहा करते थे, एक विकास सर और एक जेपी सर, जगतपाल सर, ठीक है। उन लोगों के बीच में गहरी दोस्ती थी, बहुत ही बेस्ट दोस्ती थी। और वो लोग गाना गाते थे, कौन सा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा। बस वही चीज़ है, उसको ही लेके हम क्या कि इस इंस्टीट्यूट का नाम दोस्ताना रखे। हम सोचे कि उन्हीं लोग के करम पर, मतलब कदमों करम पर चलें और इसी इंस्टीट्यूट का नाम दोस्ताना उन्हीं के बदौलत रखें, ठीक है। संतोष सर पहले पढ़ाते थे अलग होके, जब ड्रीम्स और डायनेमिक, ड्रीम्स से रहने के बाद ड्रीम्स जब अलग हो गया, अलग होने के दरमियान जब सिंह कॉम्प्लेक्स, ऐसा ही सिंह कॉम्प्लेक्स जो कि बैंक ऑफ बड़ौदा के सामने है, वहाँ पर पढ़ाते थे विकास सर। और डायनेमिक तो आपको पता ही है कहाँ पर खुल चुके हैं, खुल चुकी है, वहाँ पर पढ़ाते जेपी सर। हम काफ़ी सारी कोशिश किए कि फिर से वो दोनों जन मिल जाए मिल जाए, बट जेपी सर एक मेरे को बात बोले थे कि भाई एक चीज़ समझो, अभी तुमको लग रहा है कि पार्टनरशिप सही है, लेकिन कल के दिन जाके तुम समझ जाओगे कि पार्टनरशिप सही नहीं है, ठीक है। तो मैं बोला कि नहीं सर, ऐसा कोई फंडा है नहीं, सब कुछ सही है, चलता भी सही है। मेरे को लगा कि सब कुछ सही है और पार्टनरशिप चलता है। हम लोग को, हम लोग का जो प्रेम गली में या फिर उसको मेहता प्रेस या फिर कुछ भी ऐसा नाम कहते हैं, वहाँ पर जाके खोलने का पर्पस यही था। वो घर बहुत जर्जर था। मे भी आप लोग का बात यदि विकास सर लोग से होती है तो पता चल जाएगा कि वो घर का स्ट्रक्चर कैसा था। हमने उस घर को ऐसा किए कि जब हम इंस्टीट्यूट घर में खोलने वाले थे तो संतोष सर आए और बोले कि मेरे पास तो घर अवेलेबल है, ठीक है, कुछ इन्वेस्टमेंट करते हैं और इस इंस्टीट्यूट को आगे बढ़ाते हैं। मेरे को भी लगा कि हाँ इनका तो नॉलेज है, क्योंकि मेरे पास उस टाइम एक्सपीरियंस नहीं था मेरे भाई। और मैं मानता हूँ कि लॉजिक से बात है ना, अभी मैं कोई भी बंदा को समझाऊँगा सिखाऊँगा तो उसका उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं होगा।
वो पढ़ा चुके थे तीन चार साल तक, इसलिए उनके पास एक्सपीरियंस था। मैं सोचा कि चल सही है, मेरे पास एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है, हम लोग इन्वेस्टमेंट किए दो सिस्टम से। दो सिस्टम से क्या हुआ, दो सिस्टम भी अपने पास था नहीं, एक सिस्टम मेरे पास था, एक सिस्टम एम्स क्लासेस को लिए हुए थे। उसके बाद क्या किया, हम लोग क्लास को रन किए। क्लास को रन करने के दरमियान क्लास चला, फर्स्ट साल लगभग सत्ताईस स्टूडेंट को पढ़ाए। उसके बाद क्या हुआ, उस घर को थोड़ा सा मरम्मत किए, बनाए, चला। कुछ रूम रेंट बात आया आगे कि कुछ रूम रेंट देना पड़ेगा, तो मेरे को लगा कि भैया कहीं भी पढ़ें कहीं भी करें, रूम रेंट तो देना पड़ेगा, ये उचित है। तो रूम रेंट में भी पंद्रह सौ आसपास देते थे ऐसा, ठीक है। दो हज़ार सोलह के ऐसे कुछ बात है, एक साल चला, उसके बाद रूम रेंट देने लगे शायद, ठीक है। उसके बाद कुछ दिन के बाद फिर से बात आए कि भैया इलेक्ट्रॉनिक्स बिल भी अलग से देना पड़ेगा, बट हमको अच्छा नहीं लगा। क्यों अच्छा नहीं लगा? क्योंकि जो बंदा पहले बोल चुका था कि भैया रूम रेंट वगैरह नहीं देना पड़ेगा, वो बंदा एक साल के बाद बोलता है रूम रेंट देना पड़ेगा। एक साल के बाद बोलता है, एक साल नहीं कुछ महीना के बाद बोलता है कि इलेक्ट्रॉनिक्स बिल भी देना पड़ेगा, ठीक है। तो फिर हमको अच्छा नहीं लगा, तो हम मुंह में बोल दिए कि सर पहले बात हुआ था कि फ्री में, मतलब हम आपको रूम दे रहे हैं, ऐसा आप रूम रेंट ले रहे हैं, फिर आप बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स बिल लेंगे, ऐसा ऐसा बात हुआ, ठीक है। तो फिर इलेक्ट्रॉनिक्स बिल कैंसिल हो गया। फिर हम लोग एक साल के बाद उसका पाँच सौ रुपया रूम रेंट बढ़ा दिए, मैं भी दो हज़ार या पच्चीस सौ आसपास कर दिए थे, ठीक है। पूरा आइडिया है नहीं, बट उतना कर दिए थे। और क्या होता था, उस घर का पेमेंट हम लोग एक साल पहले, मतलब एक महीना पहले देते थे एडवांस में। क्यों देते थे? क्योंकि हम लोग को डर था, क्योंकि मेरे को डर था, मेरे को डर था कि हो सकता है अभी भी जहाँ पर हम लोग रहते हैं प्रेशर रहता है मेरे भाई कि टाइमली हम लोग रूम रेंट दे पाएंगे कि नहीं पाएंगे, रूम रेंट नहीं दे पाएंगे तो फिर कैसे मैनेज होगा, क्या होता है। आप खाना ना खाए चलेगा, बट आपको मैनेज करके देना पड़ेगा रूम रेंट, ठीक है। यही सब फंडा है। बाकी हम लोग रूम रेंट दे रहे थे, दे रहे थे, चल रहा था, चल रहा था। अब आ गया 2019 की बात है, क्योंकि लॉजिक से बात है, वहाँ मेरे साथ जो स्टूडेंट पढ़ चुका है उनको पता है मेरा नॉलेज के बारे में और उनका भी नॉलेज के बारे में। हम लोग साथ में पढ़ाए हैं, बट क्योंकि उसी दरमियान में स्कूल में भी काम कर चुका हूँ, सर्कल स्कूल में उस टाइम टीचर ट्रेनिंग चल रहा था, घर का भी बहुत ज़्यादा प्रेशर था, तो काफ़ी काम। हाँ, अब आपको बताता हूँ मेरे नॉलेज के बारे में। मेरे को पहले साल कुछ भी नॉलेज नहीं था, जो हल्का फुल्का आता था वो हम करते थे, ठीक है।
हम अमर स्टूडियो में भी काम कर चुके हैं, ज़्यादा नहीं दो दिन, ठीक है, बट वहाँ से कुछ ना कुछ नॉलेज मिला है। हमारे गुरु वो भी है अमर स्टूडियो, उनका अच्छा एक्चुअल नाम तो हमको नहीं पता उनका, बट अमर स्टूडियो ऐसे ही बोलते हैं हम उनको, वो भी मेरे गुरु हैं। वही सजेस्ट किए कि भाई अभी तेरा पढ़ने का एज है, पढ़ लो, ठीक है। वहाँ काम करने गए हुए थे पर डे सौ रुपया के हिसाब से, वहाँ से ही आके हम इंस्टीट्यूट ओपनिंग किए। तब क्या हुआ कि उसी टाइप से चला। अब क्या हुआ संतोष सर, क्योंकि उस टाइम मेरे को नॉलेज नहीं था, वो क्या करते थे ड्रीम्स में भी पढ़ाते थे और वहाँ भी पढ़ाते थे, बट थोड़ा सा अब अपनी जगह पर सही है थे या फिर नहीं, मैं भी अपनी जगह पर सही था कि नहीं, क्योंकि हम लोग कंप्रोमाइज़ करके उठे हुए थे। हमारे पास बैठने के लिए टेबल नहीं था, बट जीनियस हमको पता था जीनियस सही है, तो वहाँ से टेबल को जुगाड़ किए थे, ठीक है। ड्रीम से कुछ बच्चा आया हुआ था, उसी टाइम हम लोग के आगे में एक किरण एकेडमी करके खोला हुआ था, वो भी मेरा ही नोट्स पढ़ाता था, ठीक है। उससे हमको मैटर नहीं है, हम अपने इंस्टीट्यूट के बारे में बता रहे हैं कि भैया यहाँ पर क्या हुआ। हाँ, फर्स्ट साल हमको नहीं पता था कि कैसे पढ़ाना है, चल रहा था चल रहा था। उस टाइम एयरटेल थ्री जी, हम यूट्यूब में काम तब से कर रहे हैं। उस टाइम एयरटेल थ्री जी का पैक आता था, तो हम उसमें काफ़ी सारा मेहनत किए। हाँ, जो नॉलेज मिला है यूट्यूब से ही मिला है, यूट्यूब गूगल ये सबसे ज़्यादातर नॉलेज मैं लिया हुआ हूँ। इसमें मैं काफ़ी टाइम दिया, काफ़ी टाइम दिया। उसके बाद क्योंकि देखो एक चीज़ होता है कि तुमको एक्सपीरियंस नहीं रहेगा, कोई बच्चा पूछेगा तो तुम क्या बताओगे, ठीक है। और सर हमको एक दिन भी नहीं पढ़ाए हैं क्लास के अंदर बैठा करके कि बाबू ऐसा ऐसा होता है। हाँ, जो पढ़े थे हम जीनियस में पढ़े थे, ठीक है, इसका जो पढ़े थे रांची में पढ़े थे, बट इंस्टीट्यूट खोलने के बाद एक दिन भी नहीं बैठ के पढ़े हैं। अब क्या हुआ, एक्सपीरियंस कहाँ से मिला, मैं बताता हूँ मेरे भाई। जब हम लोग पढ़ाते थे तो डेली में मैं दो साल मेहनत किया हूँ। अब आपको लगेगा कि सर टेली में आप दो साल मेहनत किए हैं, मैं ये दावा के साथ कह सकता हूँ कि टेली आप कहीं से भी पढ़ लीजिए और टेली आप मेरे साथ आके पढ़िए। मैं आपको ऐसे डेमो दे दूँगा, ख़रीदना बेचना, पैसा लेना पैसा देना, घुमाना। यदि आपको पैसा पसंद ना आए तो हम एक रुपया चार्ज नहीं करेंगे। आप किसी भी इंस्टीट्यूट में पढ़ लीजिए, फिर आइए, आपको डेमो क्लासेस भी मिल जाएगा मेरे भाई, Dostana Education यूट्यूब चैनल में जाके देखिए, पढ़ाने का क्वालिटी देखिए, आपको पसंद आता है सही है, नहीं आता है कोई दिक्कत है नहीं। डिजिटल कंप्यूटर क्लासेस बंडो, ठीक है, उनका भी यूट्यूब चैनल चलता है, जाके वहाँ भी सर्च करके देखिए, उनका क्वालिटी भी देखिए। साई क्लासेस उसका भी देखिए। ऐसा मैं नहीं बोलूँगा कि क्यों नहीं देखिए, देखना ज़रूरी है मेरे भाई, पैसा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं आप। आप हर एक जगह जाके देखिए, हर एक टीचर मेरे लिए सही है और आपके लिए भी सही है, बट ट्रस्ट करिए एक टीचर पर, ठीक है।
आज मैं इसलिए ये चीज़ बता रहा हूँ कि क्योंकि सुनने में आ रहा है कि ऐसा बोला जाता है सर कि वहाँ के सर थोड़ा सा अलग टाइप से करते हैं, ठीक है, लड़कियों पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, तो ऐसा कोई फंडा नहीं है मेरे भाई, ठीक है। आप मेरे साथ पढ़े हैं, लड़का को भी उतना ज़्यादा ध्यान देते हैं, लड़की को भी इतना ज़्यादा ध्यान देते हैं। मेरे इंस्टीट्यूट में यदि आप आते हैं तो दो अलग अलग केबिन बना हुआ है, लड़की का अलग केबिन, लड़का का अलग केबिन, ठीक है। और मैं जो रहता हूँ मैं ऑफिस में ही रहता हूँ, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा डेवलप होने में टाइम लगा है दोस्ताना को, क्योंकि जो इन्वेस्टमेंट किया हूँ मैं खुद से किया हूँ। इनकम आ रहा है इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, इनकम आ रहा है इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, ठीक है। इसलिए थोड़ा सा टाइम लगा है मेरे भाई, स्ट्रगल करना पड़ता है। अब क्या हुआ कि देखिए दोस्ताना जैसे तैसे चला, 2019 तक चला। 2019 के बाद क्योंकि मैं वहाँ धमकाता बहुत ज़्यादा था और शायद पीटता भी था, बट एक होता है ना कि टाइम टू टाइम सबको कुछ ना कुछ सिखा ही देता है। तो क्या हुआ कि भैया वहाँ पर जब ज़्यादातर बोलिएगा, ऐसा बोलिएगा, पिटिएगा, तो होता है कोई कोई बच्चा को बुरा लगता है, बट ये दिल से मैं नहीं करता था। एक चीज़ समझिए मेरे भाई कि क्या होता है, यदि आप घर के फैमिली के मेंबर हैं और किसी भी बच्चा को यदि आप मारते हैं ना, आप प्यार करते हैं इसलिए उसको मारते हैं। यदि आपको उससे लगाव नहीं रहेगा तो क्या है, लॉजिक सी बात है। दूसरा फैमिली का बच्चा को हम लोग क्या बोलते हैं, अरे करने दो ना जो भी कर रहा है, अपना थोड़ी ना है। बट मैं ऐसा नहीं मानता हूँ, इसलिए मैं आप लोगों को थोड़ा सा बोलता हूँ। हाँ, मेरा बोला हुआ आप लोग ख़राब लगता है तो उसके लिए सॉरी, माफ़ कर देना मेरे भाई मेरे को, बट मैं ये दिल से नहीं करता हूँ। आप लोग के जाने के बाद मेरे को भी अच्छा नहीं लगता है। मैं सोचता हूँ कि शायद मैं आज गलत कर दिया इसको ये बोल करके, इसको ये मार करके, मेरे को लगता है, ट्रस्ट करिए, इसलिए मैं ग्रुप में दो तीन बार सॉरी भी बोल चुका हूँ, ठीक है। बट कोई नहीं, वो जाने दो। क्या हुआ, 2019 की बात थी। 2019 में हम लोग आए, दोस्ताना में पढ़ा रहे थे, उन्नीस या बीस, मेरे पास सत्ताईस स्टूडेंट आसपास थे। मॉर्निंग का टाइम मेरा था। लॉजिक सी बात है मेरे भाई, घर से मैं जाता था तो थोड़ा सा तो डिले होगा ना, क्योंकि खाना खा के जाता था। खाना खा के जाने के बाद वहाँ ग्यारह बजे तक पढ़ाता था। ग्यारह बजे के बाद नाश्ता करता था। नाश्ता करने के बाद फिर से स्कूल में जाता था। स्कूल में दो बजे तक पढ़ाता था, फिर से आता था खाना खान, घर में एक घंटा का रेस्ट करता था और फिर से मैं कोचिंग आता था तीन बजे, ठीक है। ये मेरा शेड्यूल था। तीन बजे के बाद छः बजे तक मैं पढ़ाता था। उसके बाद गाय एक घर में थी, उसका दूध को दूहना था, पहुंचाना था घर घर, और ख़त्म था मेरा। यही दिनचर्या था, ठीक है। तो क्या हुआ कि कुछ दिन के बाद हम लोग का सुबह शाम का टाइम बढ़ गया। कैसे बढ़ा सर?
उनका कहना था कि सर आपको जब भी उनका थिंकिंग था वो मेरे को नहीं पता, बट उनका थिंकिंग पता नहीं क्या था। वो बोलने लगे कि सर अब से आप जितना पढ़ाइएगा उसका पैसा आप लीजिएगा, मैं जितना पढ़ाऊँगा उसका पैसा मैं लूँगा। संतोष सर यदि मैं गलत बोल रहा हूँ तो आप बोल सकते हैं इस वीडियो के नीचे, कमेंट बॉक्स खुला हुआ रहेगा। और जितने भी स्टूडेंट हैं यदि कुछ भी बोलना चाहते हैं कर सकते हैं, मैं सबका रिप्लाई दूँगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट रिप्लाई दूँगा, ये मैं इस वीडियो में बोल रहा हूँ। अब क्या हुआ कि उनका वही बोलना था कि आप जितना स्टूडेंट पढ़ाइएगा उसका पैसा आप लीजिएगा, मैं जितना स्टूडेंट पढ़ाऊँगा मैं लूँगा। मैं बोला कि सर एक ही इंस्टीट्यूट में कैसे हो सकता है, ये नहीं हो सकता है, पार्टनरशिप है मतलब होगा। बट उनका बोलना था कि सुबह शाम टाइम हो जाए, आप खुद डिसाइड कर ले। तो मेरे को डर लगा कि हो सकता है इनका घर है तो हमको निकाल ना दे। मैं बोला कि भैया ऐसा नहीं होगा, अब हमको डर लग रहा है कि हो सकता है आप इस इस इंस्टीट्यूट से आप मेरे को हटा दें, क्योंकि इंस्टीट्यूट अच्छा खासा चलने लग गया था। इंस्टीट्यूट में उस साल लगभग 200 स्टूडेंट पढ़ चुके थे हम लोग के बीच में, ठीक है, तीसरा या चौथा साल था। अब उसी दरमियान में बुलाया एम्स सर, एम्स जो कि रवि सर है, उसको बुलाया और बोला कि सर देखिए ऐसा ऐसा बोल रहे हैं। तो रवि सर सांत्वना देते हुए मेरे को बोले कि भाई ऐसा कुछ हो जाता है ना, इनके यदि आप अलग हो भी जाते हैं ना तो मैं आपको अपना इंस्टीट्यूट दूंगा चलाने के लिए। वो अपनी जगह पर सही थे, ठीक है, और दोस्त जैसा है तो रहेंगे ही। मेरा दोस्ती नहीं था, था संतोष सर का ही, बट मेरा भी दोस्ती धीरे धीरे हो गया, ठीक है। अब वो बोल दिया तो फिर एग्री हम हो गए। हमको टाइमिंग दिया गया कि सुबह या शाम, तो मैं अपना टाइमिंग लिया सुबह को। सत्ताईस स्टूडेंट और उनका थे लगभग पचास आसपास, बट कोई नहीं। अब क्या हुआ कि भगवान ने साथ दे दिया मेरे को। मैं उस दिन के बाद एक दो बच्चा को बोला कि भाई कोई बच्चा होगा तो लाना, ठीक है। भगवान ने साथ ऐसा दिया ना कि दो दिन में सत्तर स्टूडेंट, आप सोच नहीं सकते, दो दिन में सत्तर स्टूडेंट मेरे साइड में आ गए। इसके बाद भी क्या हुआ, फुल हो गया। फिर भी मैं छः बजे से लेकर बारह बजे तक पढ़ाता था। अब क्या होने लगा, उनको थोड़ा सा तकलीफ़ होने लगा। अब वो क्या कर दिए, दो इंस्टीट्यूट खोल दिए। गलत बोल रहा तो बता सकते हैं संतोष सर आप, ठीक है। एक इंस्टीट्यूट खोल दिए थे कहाँ पर, तामोड़ के आसपास, जो कि मेरे को आइडिया बिल्कुल ही नहीं था। उसके बाद इंक्वायरी लेने लगे बच्चा, क्योंकि देखो एक चीज़ होता है ना, कहीं भी, भी आप बैनर पंपलेट साटने जाते हैं, एडवर्टाइज करने जाते हैं, तो एक चीज़ होता है कि आप एडवर्टाइजमेंट में क्या बोलते हैं।
तो एडवर्टाइजमेंट में आपको बोला जाता है, मतलब कहीं भी चिपका दिया तो एक नंबर रहता था आगे, उसके पीछे मेरा रहता था। अब इंक्वायरी में लॉजिक से बात है, हम लोग भी यदि किसी को फ़ोन करेंगे तो फर्स्ट बैनर का फर्स्ट नंबर को ट्राई करेंगे, वो नहीं लगता है तो ही सेकंड नंबर को ट्राई किया जाता है। इसके बाद क्या हुआ कि जितना भी उनके पास कॉलिंग आता था, घर भी उनका वही था, बारह बजे के बाद तो मैं रहता तो नहीं था वहाँ पर, और बारह बजे मैं रहता भी था तो वहाँ पर क्या करते थे, इंक्वायरी लेने के लिए दुकान साइड बुलाते थे, उनका बगल में दुकान था, वहाँ बुलाते थे। उसके बाद क्या करने लगे कि भैया यदि आपको सुबह को आना है तो आ जाइएगा वहाँ पर, और शाम को आना है तो यहाँ पर, ऐसा करने लगे। तब मैंने, क्योंकि ऐसा नहीं मेरे पास प्रूफ है, अभी भी प्रूफ है, मैं बिना प्रूफ का ये बात नहीं बोल रहा, मेरे पास रिकॉर्डिंग है, किसी न किसी का रिकॉर्डिंग है जो कि आप उनके सामने बोल चुके हैं, ठीक है। और मैं नहीं चाहता हूँ कि वो भी अपना स्टूडेंट ही है, तो लॉजिक सी बात है, मैं नहीं चाहूँगा कि उसके बारे में पता चले, ठीक है। बट ट्रस्ट करो, रिकॉर्डिंग है मेरे पास, ये मेरे को पता चला है। इसके बाद मैंने बोला कि सर ऐसा करिएगा तो फिर मेरा कैसे चलेगा, नहीं चलेगा। तो थोड़ा सा उस टाइम मनमुटाव हुआ, अच्छा नहीं लगा, और अच्छा नहीं लगने के कर दरमियान थोड़ा सा सही नहीं होता था, वो वहाँ जाते थे यहाँ आते थे। यहाँ पर यदि हम लोग का इंस्टीट्यूट में टेबल घट जाता था, इन्वेस्टमेंट करने बोलिए तो वो सब नहीं होता था। इसके बाद क्या हुआ कि कुछ दिन चला चला चला, उसके बाद लॉकडाउन लॉकडाउन आ गया। अब लॉकडाउन आने के बाद आप क्या करिएगा, लॉकडाउन आने के बाद हम लोग कुछ दिन इंस्टीट्यूट बंद रखें। हमको आइडिया है कि हम अपना जो इंस्टीट्यूट का होता है ना ओपनिंग डेट सोलह अप्रैल, सोलह अप्रैल को मनाए थे। मनाने के बाद वही बीस अप्रैल आसपास में लॉकडाउन कंप्लीट लग गया, 2020 की बात है, ठीक है। अब लॉकडाउन लगने के बाद हम लोग इंस्टीट्यूट एक से दो महीना बंद रखे। रखने के द, के बाद क्या हुआ कि इंस्टीट्यूट दो महीना बंद रखने के बाद, क्योंकि एक महीना का एडवांस दिया हुआ था, तो फिर से उधर से कॉल आता है और बोला जाता है कि भैया आप, मेरा भैया, उनके और एक बड़े भैया हैं, बोलते हैं कि हमको रूम रेंट चाहिए और रूम रेंट नहीं दोगे तो अपना सामान तुम उठा करके ले जाओ। तो मैं बोलता हूँ कि नहीं भाई ऐसा थोड़ी ना होता है, आपका भी तो हिस्सा में कुछ ना कुछ आता है। और लॉजिक सी बात है, उन लोग का बंटवारा देखा जाए ना तो दो साइड में है, वो अपना एक साइड ले सकते थे, बट बोले कि नहीं वो पी, पीते खाते हैं थोड़ा सा तो सही नहीं है, वो करेंगे तो आके आप अपना सामान ले जाइए। मैं आया, बात किया, थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा, बट क्या करें, कुछ कर भी नहीं सकते थे।
अपना बंटवारा कर लिए। बंटवारा करने के बाद उनको इन्वर्टर दे दिए, हम स्टेबलाइजर रख लिए। और बाकी तो लैपटॉप जिसका जिसका था वो उसके हिसाब से हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि हम लोग जब अलग हो गए तो उनके पास स्टेबलाइजर नहीं था, मेरे घर में ऑलरेडी एक स्टेबलाइजर था। तो बोले कि सर आप चला सकते एक महीना। मेरे पास किसी का भी रिकॉर्डिंग नहीं था मेरे भाई, ठीक है। अब किसी का भी रिकॉर्डिंग आपके पास रिकॉर्ड रिकॉर्ड नहीं था, रिकॉर्डिंग नहीं, रिकॉर्ड नहीं था, ना तो फॉर्म था, ना तो एडमिशन फॉर्म था और ना ही कोई डायरी था। तो लॉजिक से बात है, हम सुबह का टाइम ले चुके थे, सुबह का बच्चा को इन्फॉर्म कैसे करेंगे कि हम लोग अलग हो चुके हैं। अब क्या हुआ कि अलग होने के बाद मैं सर को बोला कि सर एक डायरी जो आप हिसाब लिखते हैं वो मेरे को दे दीजिए, और मैं वो लेके चल गया। उसके बाद बच्चा को फ़ोन किया और बोला कि अभी लॉकडाउन चल रहा है तो घर ही आ जाओ पढ़ाने के लिए। आप बिलीव नहीं करिएगा, सत्तर का सत्तर स्टूडेंट, सत्तर में से कुछ स्टूडेंट छोड़ करके बाकी स्टूडेंट घर ही आते थे पढ़ने के लिए। अब ऐसा नहीं था, वो लोग पैसा दे चुके थे शायद, इसलिए भी आते थे, ठीक है, क्योंकि उस टाइम दो हज़ार समथिंग, दो हज़ार ए डी सी ए का था, ऐसा कुछ था, तो पेमेंट दे चुके थे तो आते थे। अब क्या हुआ कि वहाँ पर पढ़ाने लगे, पढ़ाने लगे। अब घर में कैसा होगा, थोड़ा सा मार्केट ख़राब हो रहा था। घर में, गांव में तो जानते ही हैं कि क्या माहौल रहता है, किसी के उधर यदि साइकिल भी रख रहे तो थोड़ा बोला बोली लन फन होता है। तो वहाँ से स्ट्रगल करने के बाद एक दोस्त लड़का हमको इन्फॉर्म किया कि यहाँ पर इंस्टीट्यूट है, और वो अलग करने टाइम ये चीज़ बोले कि भाई आप अपना सामान ले जाइए, मैं भी अपना ले जाता हूँ। उसके बाद क्या हुआ कि एक महीना के बाद मैं वहाँ पर गया और स्टेबलाइजर जब लेने लग गया तब वो बोलने लगे कि मतलब थोड़ा सा होता है ना गुस्सा टाइप से, मेरे अंदर भी ईगो था, गुस्सा था, क्योंकि जिस कंपनी को बनाने में हम टाइम दे चुके हैं लगभग चार से पाँच साल, अब वो इंस्टीट्यूट अपने हाथ में रहा नहीं तो अच्छा तो लगेगा नहीं। आप एक चीज़ समझिए ना, कोई बच्चा को यदि आप बड़ा किए हैं वो अचानक कुछ हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता है। बस यही चीज़ मेरे साथ भी हो गया, तो अच्छा तो नहीं लगा, बट करेगा। तो उस टाइम वहाँ गए स्टेबलाइजर लेने के लिए, तो वो हमको एक वर्ड बोले कि भाई तुम मेरा डायरी ला देना। तब मैंने गुस्सा से बोला नहीं ला दूंगा, जो करना है कर लीजिए, क्योंकि भैया तकलीफ़ हुआ था मेरे को, ठीक है। शायद वो वर्ड में सही नहीं बोला था, ऐसा मेरे को अभी भी लगता है, ठीक है। ऐसा मेरे को लगता है कि वो वर्ड मेरा सही नहीं था, बट गुस्सा में था। उसके बाद मैं मानने पर भी उतर गया कि आज यदि कुछ बोले ना तो मारबो करेंगे, और ये वर्ड भी मेरा सही नहीं था, ये मैं रियलाइज़ करता हूँ मेरे भाई।
कि गुस्सा से, लॉजिक सी बात है, गुस्सा से कुछ भी हो जाता है, इसलिए बच्चा को अपना शांत रखना चाहिए माइंड, ठीक है। अब मैं वो चीज़ बोल के स्टेबलाइजर तो मिल गया, हम लेके घर आ गया, घर में इंस्टीट्यूट चलाने लगे, चलते रहा चलते रहा। उसके बाद हम यहाँ पर लाए इंस्टीट्यूट को, स्टार्ट किए थे बिजनेस कुछ यही चार पाँच छः सिस्टम से। उसके बाद हमको लगा कि नहीं, ऐसा तो कुछ हो नहीं सकता है, अब बिजनेस को बढ़ाया कैसे जाए, सिंगल सिस्टम कैसे दिया जाए, ये सोच सोच के चलाने लगे चलाने लगे। देखो ऐसा हुआ कि अलग होने के बाद संतोष सर जो है ना, फिर से वहीं रिटर्न आ गया। तकलीफ ये चीज़ का है मेरे भाई कि सर बोले थे कि अब हम भी इस इंस्टीट्यूट में नहीं चलाएंगे, तुम भी नहीं चलाओगे। तो बोले कि भैया जगह आप रख लीजिए, नाम मेरे को दे दीजिए। संतोष सर जहाँ से अभी सर्टिफिकेट देते हैं ना, वो सर्टिफिकेट दिलवाने का काम भी मेरा था, ठीक है। आप जाके पूछ लीजिएगा कि वहाँ बात तक कौन किया था। पहुँच है मेरे भाई थोड़ा सा, ऐसा मैं मानता हूँ, ये ईगो नहीं है, ठीक है। क्योंकि जो सिस्टम, दो सिस्टम से जो रेडी किए थे सिस्टम, इधर उधर से जुगाड़ करके पाँच छः सात आठ करना दोस्त के बदौलत ही हुआ था, क्योंकि हम लोग दस हज़ार से अपना बिजनेस को बढ़ाए हुए हैं। इसलिए हमको अभी भी डर नहीं है कि यदि मैं इतना दूर चढ़ चुका हूँ और गिर भी जाऊँ तो दिक्कत नहीं, क्योंकि मैं उठा ही यहाँ से हूँ, ठीक है। इसलिए कोई भी बच्चा बोलता है तो तकलीफ़ नहीं होता है मेरे भाई, क्योंकि हम भी उसी लाइन से उठे हुए हैं। और एक चीज़ होता है ना, ईगो किसी के अंदर नहीं आना चाहिए। भले आप कितना भी बड़े अमीर क्यों ना हो जाए, लेकिन ईगो आ गया मतलब आप गरीब हैं, ये चीज़ मानिए। इसलिए मैं रहता ही ऐसा हूँ, ठीक है। अब क्या हुआ कि वो फिर से दोबारा आके वो वहीं बस बस गया। कभी आना जाना लगता था, बस उस रोड में आना जाना ही छोड़ दिया, क्योंकि तकलीफ़ होता था मेरे भाई। उस रोड से जब भी मैं गुजरता था तो पुरानी यादें होती है ना, ताज़ा हो जाती थी, इसलिए मैं उस रोड से आना जाना ही बंद कर दिया। उस रोड में काम होता था फिर भी नहीं, सही नहीं लगता था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इंस्टीट्यूट मैंने खोला और खोल के चलाया। चलाने के साथ साथ परवीन सर से अच्छी खासी दोस्ती हो गई। संदीप जो मेरे साथ रहते हैं वो भी अपने स्टूडेंट थे और वहाँ पुराना दोस्ताना में ही पढ़ा चुके थे, बट सपोर्ट करते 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 वो भी मेरे दोस्त जैसे हो गए, ठीक है। उसके बाद दिनेश सर तो परवीन सर के साथ थे, इसलिए मेरा दोस्ती हो गया। इसके साथ बुधन मेरा दोस्त है, अनिल दोस्ती है, बहुत इतने बहुत सारे दोस्त हैं। जयदेव जो कि मेरे को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किए। छियासी हज़ार रुपया। अपना आदमी अपना आदमी तो छोड़ो यार, कोई कितना भी अपना रहे ना तो वो नहीं देता है। लेकिन वो बंदा मेरे पर ट्रस्ट किया और छियासी हज़ार रुपया इन्वेस्टमेंट किया जब मैं यहाँ आ चुका था और मेरे हाथ में पैसे नहीं था, तब एटी सिक्स थाउजेंड सोच सकते हैं, ठीक है, वो इन्वेस्टमेंट किया। इन्वेस्टमेंट जैसे किया तो हम लैपटॉप का बिजनेस स्टार्ट किया और लैपटॉप का बिजनेस इस टाइप से चला कि बिक जाता तो सही था, नहीं बिकता था तो कोचिंग में लग जाता था। ऐसे कर कर के सिस्टम बढ़ गया। अब क्या हुआ कि जब थोड़ा सा बन गया था हल्का फुल्का, एक लैपटॉप आई सेवन मेरा कोचिंग से ही चोरी हो गया। बट कोई नहीं, जो होता है अच्छे के लिए होता है। मैं फिर से सोचा कि सही है, भगवान एक चीज़ लिया है तो हो सकता दस देने का सोच के ही लिया होगा, ऐसा सोच के मैं फिर से आगे किया और अभी सही चल रहा है। ऐसा नहीं कि कोई दिक्कत है, जैसा चल रहा है सही चल रहा है, कोई इशू है नहीं। फिर इस साल क्या हुआ कि डिजिटल इसी रोड में आ गया जिस रोड में हम हैं, फिर वो उसमें मेरे को कोई तकलीफ़ नहीं है। तकलीफ़ यहाँ है ना कि वो गलत बोलते हैं थोड़ा सा। मेरे भाई आप मेरे टीचर हैं, गुरु हैं, सही है, बस आप जो भी है, यदि आपको तुलना करना है तो आप कोई भी बुंडो का कोई भी टीचर हो, यदि आप लोगों को तुलना करना है मेरे साथ या फिर किसी भी टीचर को लगता है कि तुलना करना है तो भैया आप बोल सकते हैं, हमको बुला सकते हैं, मैं आने के लिए रेडी हूँ। किसी भी इंस्टीट्यूट में बुला लीजिए, ठीक है, ओपन चैलेंज चैलेंज है। यदि आप मेरे को हरा दिए तो मैं इंस्टीट्यूट बंद कर दूंगा किसी भी चीज़ में, ठीक है। अब देखो, आप एक चीज़ में छोड़ के भैया, क्योंकि अभी सी और सी प्लस प्लस बारह क्लास का ये भी मैं बहुत जल्द ओपनिंग कर रहा हूँ, ठीक है। एक साल के बाद उसमें भी आप टक्कर मेरे को नहीं दे सकते हैं। बाकी D C A, D T P, Tally, internet चारों में आप आ सकते हैं, ओपन चैलेंज है। यदि आप मेरे को हरा दिए तो मैं इंस्टीट्यूट बंद कर दूंगा, और मैं हरा दिया तो आइएगा तो शर्त लेके आइएगा कि मैं हार गया तो मैं इंस्टीट्यूट बंद कर दूंगा, और आप हार गए तो आप इंस्टीट्यूट बंद कर दीजिएगा।
ठीक है, ये मेरा ओपन चैलेंज है हर एक इंस्टीट्यूट के साथ। यदि बोलना है तो, नहीं तो हर एक टीचर अपनी जगह पर सही है। आप मेरे गुरु हैं, हर एक बंडो के जितने भी टीचर हैं सब मेरे गुरु हैं। ठीक है, तो आप अपने बिजनेस को अच्छे से रन करिए, हम भी अपने बिजनेस को अच्छे से रन कर रहे हैं। ठीक है, भगवान देना चाहता है तो देगा, नहीं देना चाहता है तो नहीं देगा। और है ना, किस्मत किसी का कोई नहीं ले सकता है। मेरे किस्मत में एक है तो भैया मेरे को एक मिलेगा। आपके किस्मत में पाँच है तो आपका किस्मत में पाँच है, that means आपको पाँच मिलेगा। वो मैं नहीं ले सकता हूँ चाह करके भी। मैं कितना भी माथा क्यों ना पटक लूँ, <laughs> मेरे को मिलने वाला नहीं है। लेकिन मैं हर एक स्टूडेंट को ये चीज़ बोलना चाहूँगा कि आप कहीं भी जाएं, ठीक है, आप कहीं भी जाएं तो आप कुछ दिन का डेमो मांगें ज़रूर। आप दस दिन इन्वेस्ट करिए कहीं पर भी जा कर के और देखिए कि इस इंस्टीट्यूट और उस इंस्टीट्यूट में क्या अंतर है। क्योंकि आप ए डी सी ए करते तो आप पाँच से छः महीना टाइम ज़रूर ही देने वाले हैं। दोनों का नोट तुलना करिए। ऐसा मैं नहीं बोल रहा कि नोट बेस्ट है, हर एक टीचर को तुलना करना चाहिए। आपको ये चीज़ देखना चाहिए सर कि आप अपने इंस्टीट्यूट में क्या पढ़ा रहे हैं और अगला आदमी इंस्टीट्यूट में क्या पढ़ा रहा है। मैं देखता हूँ, मैं हर एक टीचर का नोट देखता हूँ, साई का भी नोट्स देखता हूँ कि वहाँ क्या पढ़ाई हो रहा है, डिजिटल का भी देखता हूँ, जीनियस का भी देखता हूँ, आईडीएस का भी देखता हूँ। ठीक है, आप मेरा भी नोट्स देखिए, तब आपको पता लगेगा कि हाँ मैं क्या पढ़ाता हूँ और आप लोग क्या पढ़ाते हैं। ठीक है, हर एक बच्चा भी ऐसा ही देखे और फिर तुलना करे और फिर ज्वाइन करे हर एक इंस्टीट्यूट। फ़ी के मामले में आए तो फ़ी के मामले में भी कोई दिक्कत है नहीं मेरे भाई। ठीक है, सस्ता तो है और इसे सस्ता मैं नहीं कर सकता हूँ क्योंकि इन्वेस्टमेंट है, रूम रेंट है, इलेक्ट्रॉनिक्स बिल है, बहुत कुछ है, मेंटेनेंस है। ठीक है, बाकी आपको यदि इस इंस्टीट्यूट में कोई भी किसी भी टाइप से तकलीफ़ होती है तो आप बोल सकते हैं, हम उसके बारे में ज़रूर सोचेंगे और हो पाएगा तो उसको ज़रूर ही करेंगे। ठीक है, ये था हमारी जर्नी दोस्ताना कंप्यूटर क्लासेस का जर्नी। अच्छा लगा तो अच्छा लगे या बुरा लगे, अपना राय ज़रूर दे इस वीडियो के नीचे। Thank you for watching this video. और मैं जाने से पहले हर एक टीचर को माफ़ी मांग रहा हूँ, ठीक है, मेरे से कुछ भी गलती हो गई हो, किसी को भी बुरा भला लगा हो, किसी को भी गलत बोले हैं तो आप लोग दयालु हैं, मेरे को माफ़ कर दीजिएगा। और किसी भी स्टूडेंट को भी बुरा लगा है तो वो भी मेरे को माफ़ कर देना, ठीक है। बाकी आओगे तो भैया हम तो धमकाएंगे ही और बोलेंगे ही। आपको अच्छा लगता है सही है, नहीं लगता है कोई दिक्कत है नहीं, बट मैं तो बोलूँगा ही, ठीक है, क्योंकि आप मेरे अपने हैं, ठीक है, और अपना आदमी को बोला जाता है, ठीक है। तो सही है, मिलते हैं कुछ नए वीडियो के साथ। Thank you for watching this video.